नमस्कार। अगर आपको छाती में दर्द हो रहा है तो कौन सा ऐसा दर्द है जिसमें जो है आप सस्पेक्ट कर सकते हैं कि ये कार्डियक ओरिजिन का पेन है, कार्डियक प्रॉब्लम की वजह से दर्द हो रहा है? तो ये जानना ज़रूरी है कि बहुत सारे पेन होते हैं, चेस्ट पेन होते हैं जो कि नॉन कार्डियक ओरिजिन भी होते हैं, उनको भी समझना ज़रूरी है। परंतु जो कार्डियक ओरिजिन का दर्द होता है वो अक्सर जो है एग्जर्शन के साथ होता है। कहने का मतलब है कि वो जब भी आप एग्जर्शन कर रहे हैं, कोई एक्सरसाइज कर रहे हैं, चल रहे हैं, बात कर रहे हैं, तो पेन जो है बढ़ रहा है। ये टिपिकल है कार्डियक ओरिजिन के पेन का। और कोई ज़रूरी नहीं है कि हर कार्डियक ओरिजिन का पेन एक्सर्शनल रिलेशनशिप हो उसका, बट अमूमन रेस्ट पेन भी हो सकता है। आप बैठे हैं, कुछ नहीं कर रहे हैं, इनएक्टिव हैं, तब भी चेस्ट पेन हो सकता है और वो कार्डियक ओरिजिन माना जा सकता है। दूसरा, ये चेस्ट पेन आपको रेफर हो रहा है या रेडिएट हो रहा है, अगर वो हाथ में रेडिएट हो रहा है, हैंड्स तक आ रहा है, फिंगर्स को इन्वॉल्व कर रहा है, या फिर जॉ में रेडिएट हो रहा है, या फिर शोल्डर में रेडिएट हो रहा है, या फिर बैक को भी इन्वॉल्व कर रहा है, तो ये टिपिकली जो है कार्डियक ओरिजिन के पेन में होता है। इसमें एसोसिएटेड सिम्टम्स भी हो सकते हैं, जैसे जो है स्वेटिंग, प्रोफ्यूज स्वेटिंग हो रही है आपको, पैल्पिटेशन हो रहा है, घबराहट हो रही है, आपको जो है ऐसा फील हो रहा है कि दिल तेज़ी से धड़क रहा है, तो ये कुछ सिम्टम्स इंडिकेट करते हैं कि ये कार्डियक ओरिजिन का पेन हो सकता है और आपको तुरंत जो है डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए और मेडिकल एडवाइस लेनी चाहिए। डायग्नोज करना ज़रूरी है कि ये चेस्ट पेन जो है कार्डियक ओरिजिन का है या नहीं। ये कुछ सोफिस्टिकेटेड इन्वेस्टिगेशंस होते हैं जिनसे फाइनल डायग्नोसिस कंफर्म हो सकती है। धन्यवाद।